फसल सीजन दो हजार इकिस बाइस में जीरे की पैदावार में तेज गिरावट के कारण जीरे की कीमते 5 साल के उच्टम सतर पर पहुँच सकती है भारत का जीरे का प्रोडक्शन 35 फीजदी तक घट सकता है इससे जीरे की कीमतों में 30 से 35 फीजदी का उच्छाल आ सकता है जीरे का क्रॉप सीजन नवंबर से शुरू होता है और मई तक चलता है काली मिर्च के बाद जीरा दुनिया भर में दूसरा सबसे जादा पॉप्यूलर मसाला है क्रिसिल की एक रिपोर्ट के मुताबिक रवी सीजन 2021 के दौरान जीरे का पैदावार 36 सालाना आधार पर 21 फीजदी घट कर 9 बशमलब 8-3 लाख हेक्टर रहने की उमीद है सबसे जाद गिरावड प्रमुक उतपादक राज्यो गुजरात और राजिस्तान में आई है रिपोर्ट में कहा गया है कि प्रतिकूल मौसम के कारण इल्ड पर असर पड़ा है गुजरात में पैदावार सालाना आधार पर 20 फीजदी और राजिस्तान में 15 फीजदी घटी है रेटिंग एजनसी क्रिसिल का मानना है कि भारत की जीरे की पैदावार सालाना आधार पर 35 फीजदी घट कर 580 लाख टन रह सकती है जीरे की पैदावार बड़े पैमाने पर भारत, सीरिया, तुर्की और UAE में होती है भारत में जीरे की पैदावार पर असर पढ़ने का एक कारण यह भी है कि बुआई सीजन के दोरान किसान उची कीमतों के कारण सरसो और चने की फसल का रुख कर रहे हैं सरसो की कीमत 43 फीजदी बढ़कर 14 रुपे प्रती किलो पर पहुँच गई है जबकि चने की कीमतों में करीब 33 फीजदी का उच्छाल है भारत से होने वाले जीरे के एक्सपोर्ट पर भी असर पढ़ा है Financial Year 2022 में इसमें सालाना अधार पर 24 फीजदी की गिरावट आई है अब नहीं जाना पड़ेगा कहीं Big Bliss 10 मिनट में लाएगा आपके घर दूद और दही Big Bliss खुशियों की अपनी दुकान